नमस्कार, मैं हूं सचिन गोस्वामी, आप देख रहे हैं news live. परमवीर चक्र विजेताओं के नाम से अब अंडमान-निकोबार के द्वीपों की पहचान, पीएम मोदी ने रखे नाम।
नेताजी सुभाष चंद्र बोस की एक सौ छब्बीसवीं जयंती पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अंडमान-निकोबार के इक्कीस बड़े द्वीपों का नामकरण परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पर किया। पराक्रम दिवस पर जिन परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पर अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के द्वीपों का नामकरण किया गया, उनमें मेजर सोमनाथ शर्मा, सूबेदार करम सिंह, लेफ्टिनेंट रामा राघोबा राणे, नायक जदुनाथ सिंह, कंपनी हवलदार major Piru Singh, captain G S Salaria, lieutenant colonel Dhan Singh Thapa, Subedar Joginder Singh, major Shaitan Singh, C Q M H Abdul Hamid, lieutenant colonel Ardeshir Burjorji Tarapore, lance Naik Albert Ekka, major Hoshiyar Singh, second lieutenant Arun Khetrapal, flying officer Nirmaljeet Singh Sekhon, major Ramaswamy Parameswaran, Naik Subedar Bana Singh, captain Vikram Batra, lieutenant Manoj Kumar Pandey, Subedar major Sanjay Kumar और ग्रेनेडियर जोगेंद्र सिंह यादव शामिल हैं। वहीं केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने अंडमान-निकोबार द्वीप समूह में तिरंगा फहराया। अधिकारियों ने बताया कि नेताजी ने तीस दिसंबर उन्नीस सौ तिरालीस को यहां जिमखाना मैदान में राष्ट्रीय ध्वज फहराया था। आज उसी जगह गृह मंत्री ने ध्वजारोहण किया। इस मैदान का नाम अब नेताजी स्टेडियम है।
पीएम मोदी ने नेताजी को समर्पित राष्ट्रीय स्मारक के मॉडल का किया अनावरण, बताया आने वाली पीढ़ियों के लिए प्रेरणा।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पराक्रम दिवस पर आज नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप पर बनने वाले नेताजी को समर्पित राष्ट्रीय स्मारक के मॉडल का अनावरण किया। पीएम मोदी ने कहा कि जिन इक्कीस परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पर अंडमान-निकोबार के इन द्वीपों को जाना जाएगा, उन्होंने मातृभूमि के कण कण को अपना सब कुछ माना था। पीएम मोदी ने कहा कि अंडमान के आसमान में पहली बार मुक्त तिरंगा फहरा था। आजादी के बाद नेताजी को भुलाने की कोशिश की गई, लेकिन ये स्मारक आने वाली पीढ़ियों के लिए एक प्रेरणा है। केंद्र सरकार ने तेईस जनवरी दो हज़ार इक्कीस को नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पराक्रम दिवस के रूप में मनाने का फैसला किया था। नेताजी की स्मृति में दो हज़ार अठारह में रास द्वीप समूह का नाम बदलकर नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप रखा गया था। नील द्वीप और हैवलॉक द्वीप के नाम बदलकर शहीद द्वीप और स्वराज द्वीप किए गए थे।
भारतीय नौसेना की ताकत में बड़ा इजाफा, बेड़े में शामिल हुए I N S Vagir.
Navy chief admiral R Hari Kumar की उपस्थिति में कलवरी श्रेणी की पनडुब्बी I N S Vagir को नौसेना में शामिल कर लिया गया। इससे भारतीय नौसेना की ताकत में बड़ा इजाफा हुआ है। Mazagon dock ship builders limited द्वारा निर्मित I N S Vagir दुनिया के बेहतरीन सेंसर के साथ वायर गाइडेड टारपीडो और सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइलों से लैस है। इसमें विशेष अभियानों के लिए समुद्री कमांडो को लॉन्च करने की क्षमता भी है। नौसेना के अनुसार I N S Vagir में आत्मरक्षा के लिए अत्याधुनिक टारपीडो डिकॉय सिस्टम है। I N S Vagir Kalvari class की पांचवी पनडुब्बी है। वागीर का अर्थ सैंड शार्क है, जो किसी को भनक लगे बिना निडरता से काम करती है।
गणतंत्र दिवस परेड से पहले full dress rehearsal, route diversion से कई जगह लगा जाम।
राजधानी दिल्ली में गणतंत्र दिवस परेड से पूर्व फुल ड्रेस रिहर्सल परेड की गई। फुल ड्रेस रिहर्सल परेड सुबह दस बजकर तीस मिनट पर विजय चौक से शुरू हुई और कर्तव्य पथ, सी हेक्सागन, नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा, तिलक मार्ग से बहादुर शाह जफर मार्ग होते हुए लाल किले की ओर बढ़ी। परेड के समाप्त होने तक विजय चौक से इंडिया गेट तक कर्तव्य पथ पर किसी भी यातायात की अनुमति नहीं दी गई। गणतंत्र दिवस परेड की रिहर्सल के चलते कई रास्ते बंद रहे, जिससे दिल्ली एन सी आर की कई सड़कों पर लंबा जाम लग गया। गाजियाबाद से शिवाजी स्टेडियम की ओर जाने वाली बसों को राष्ट्रीय राजमार्ग चौबीस से होकर निकाला गया और भैरव मार्ग पर रोक दिया गया। हालांकि उत्तरी दिल्ली से नई दिल्ली रेलवे स्टेशन या पुरानी दिल्ली रेलवे स्टेशन तक जाने वाला यातायात सुचारू रहा।
पाकिस्तान में बत्ती गुल, इस्लामाबाद से लाहौर कराची तक पसरा अंधेरा।
आर्थिक संकट में डूबा पाकिस्तान अब अंधेरे में डूब गया। पाकिस्तान का एक बड़ा हिस्सा आज सुबह से अंधेरे में डूबा रहा। क्वेटा और गुड्डू के बीच हाई टेंशन ट्रांसमिशन लाइनों में खराबी के कारण पाकिस्तान के बड़े हिस्से में बिजली गुल हो गई। पाकिस्तानी न्यूज Website दुनिया न्यूज के अनुसार बलूचिस्तान के बाईस जिलों सहित क्वेटा, इस्लामाबाद, लाहौर, मुल्तान क्षेत्र के शहरों और कराची में बिजली कटौती हुई। अधिकारियों ने कहा कि वे बिजली आपूर्ति ठप होने की जांच कर रहे हैं। media रिपोर्ट्स के अनुसार ट्रांसमिशन लाइनों में तकनीकी खराबी के चलते सिंध, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब और राजधानी में बिजली आपूर्ति ठप हो गई।
क्रिकेटर सूर्य कुमार ने महाकाल मंदिर में किए दर्शन, ऋषभ पंत के स्वास्थ्य के लिए की कामना।
क्रिकेटर सूर्य कुमार ने महाकाल मंदिर में दर्शन कर ऋषभ पंत के शीघ्र स्वस्थ होने की कामना की। भारत और न्यूजीलैंड के बीच वनडे सीरीज का तीसरा और आखिरी मुकाबला चौबीस जनवरी को इंदौर के होलकर स्टेडियम में खेला जाएगा। इससे पूर्व टीम इंडिया के कुछ खिलाड़ी उज्जैन पहुंचे और महाकाल मंदिर में सुबह भस्मारती में शामिल हुए। इनमें सूर्य कुमार यादव, वाशिंगटन सुंदर, कुलदीप यादव और सपोर्ट स्टाफ के कुछ सदस्य शामिल थे। इन खिलाड़ियों ने महाकाल मंदिर में भस्मारती में शामिल होने के साथ गर्भगृह में पंचामृत पूजा के साथ अभिषेक किया। इससे पूर्व उज्जैन के सांसद अनिल फिरोजिया व मंदिर प्रबंध समिति ने इन क्रिकेट खिलाड़ियों का स्वागत किया। मंदिर से बाहर निकलकर सूर्यकुमार यादव ने media से कहा कि महाकालेश्वर मंदिर आकर बहुत अच्छा लगा। उन्होंने ऋषभ पंत के जल्दी ठीक होने की कामना की और कहा कि वो जल्दी ठीक होकर वापस आएं।
विवाह बंधन में बंधे क्रिकेटर के एल राहुल और आथिया शेट्टी खंडाला बंगले में लिए सात फेरे।
स्टार क्रिकेटर के एल राहुल और एक्ट्रेस अथिया शेट्टी आज विवाह बंधन में बंध गए। टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट्स के अनुसार अथिया शेट्टी और के एल राहुल ने सुनील शेट्टी के खंडाला स्थित बंगले में सात फेरे लिए। इससे पूर्व के एल राहुल की बारात रेडिसन होटल से चलकर सुनील शेट्टी के खंडाला बंगले पर पहुंची। बताया जाता है कि विवाह समारोह में करीब सौ मेहमान शामिल रहे। अथिया और के एल राहुल की शादी में मेहमानों के लिए साउथ इंडियन क्यूजिन रखा गया था। इस दौरान मेहमानों को प्लेट्स के बजाय ट्रेडिशनल साउथ इंडियन स्टाइल में केले के पत्तों पर भोजन परोसा गया। media रिपोर्ट्स के अनुसार के एल राहुल और अथिया शेट्टी मुंबई में ग्रैंड वेडिंग रिसेप्शन रखेंगे, जिसमें बॉलीवुड, स्पोर्ट्स, बिजनेस और राजनीति की दुनिया की कई बड़ी हस्तियां शामिल होंगी।
आज के लिए बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे देश और दुनिया की नई खबरों के साथ। तब तक देखते रहिए iimt media. नमस्कार।